Hello, welcome back. Electrical network के अंदर आज मैं देखूंगा comparison between RLC circuit and series and RLC parallel. Okay, इन दोनों में क्या कंपैरिजन है और क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हो सकते हैं उसके बारे में डिस्कस करूंगा। ओके, चलिए यहाँ पे पहला पॉइंट है series and parallel RL circuit, है ना। यहाँ पे देखिए सीरीज एंड पैरेलल का कंपैरिजन है एक तरीके से। अगर मैं बात करूँ तो कंपैरिजन में अगर यहाँ मैं डिस्कस करूँगा तो समझिएगा, यहाँ पे RLC circuit ले लिया मैंने और पैरेलल सर्किट ले लिया, सीरीज का एक और पैरेलल का। सीरीज वाले सर्किट को मैंने ड्रॉ कर दिया, पैरेलल वाले सर्किट भी ड्रॉ कर दिया। दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं इनको भी देखना है अपने को। चलिए यहाँ पे देखिएगा, जब ऐसे सर्किट होंगे, पहले एक बार आप लोग लिख लीजिए ताकि मैं इसको आगे बढ़ाऊं या फिर इसको छोटा कर दूं, है ना, ताकि चीज़ें आप लोग कंपेरिजन है तो छोटा करना, चलो यहाँ से ऐसे कर देता हूँ ताकि चीज़ें आप लोग नोट डाउन कर लिए होंगे, है ना। यहाँ पे चीज़ें नोट डाउन कर लिया होगा आपने, है ना। चलिए यहाँ पे मैं बताऊं, यहाँ पे बताइए, देखिएगा अब यहाँ पे क्या कह रहा है, Z, Z क्या होगा तो आपको के R plus J omega L plus one by J omega C, ऐसे टर्म का। तो Z जब भी ऐसे निकालते हैं तो R plus J into omega L, अब माइनस जे में कॉमन लिया तो समझो यहाँ जे नहीं कुछ है तो ऊपर नीचे जे से गुना हो गया, क्योंकि जे कॉमन लिया हो तो जे से गुना होगा, कर, कर लूंगा तो कोई दिक्कत नहीं। अगर जे जे गुना करके हो गया तो जे स्क्वायर हो गया, जे स्क्वायर का मान क्या होता है माइनस वन, तो जे कॉमन हो गया तो माइनस ऑफ जे बचा है कि नहीं, माइनस जे यहाँ पे निकल गया तो माइनस ऑफ वन बटा ओमेगा सी, माइनस ऑफ वन बटा ओमेगा सी। तो जे जेड निकालने का यहाँ पे इस तरीके का तरीका होता है। क्लियर है चीजें? I hope ये चीजें आप लोगों को पता होना चाहिए, बिल्कुल सिंपल है, इसमें तो हमने कुछ किया ही नहीं है ना। चलिए अब आपने देखा कि जेड निकालने का तरीका क्या था। तो आपसे पूछता है जब सर्किट रिजोनेंस में होता है, जब सर्किट कई बार पूछेगा जब सर्किट रिजोनेंस में होगा तो क्या होता है, फॉर रिजोनेंस, क्योंकि कंपैरिजन भी दिखा रहा हूं, इसका भी उसका दिखाऊंगा। फॉर रिजोनेंस, रिजोनेंस के बाद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी पूछ लेता है। Imaginary part, इमे, imaginary, okay, imaginary part of Z becomes zero, becomes, अभी बता रहा हूं क्या होता है, बिकम्स जीरो। आपने देखा भी, हमने प्रूव भी किया है, बिकम्स जीरो। इसका क्या मतलब है अभी देखिए यहां इसका क्या मतलब है। इसका मतलब है यही तो होता है imaginary part become zero, omega L minus one बटा ओमेगा सी बराबर जीरो। तो ओमेगा बराबर फॉर्मूला क्या होता है, वन बटा अंडर रूट एल सी। यही तो रिजोनेंस फ्रीक्वेंसी निकला था, यही तो रिजोनेंस फ्रीक्वेंसी निकला था। बोलिए चीजें क्लियर है कि नहीं, बोलिए चीजें क्लियर है कि नहीं, बोलिए चीजें क्लियर है कि नहीं। कंपैरिजन कर रहा हूं तो आपको ये चीज देखना पड़ेगा। नेक्स्ट नेक्स्ट बात अगर करूं, नेक्स्ट अगर इसकी बात करूं तो यहाँ देखिए पैरेलल RLC Circuit में, पैरेलल RLC Circuit में आप कहते हो कि सर जेड कैसे निकालते हैं, तो जेड इसमें डायरेक्ट नहीं कर, जब चीजें पैरेलल में हो, तीनों पैरेलल में हो तो कभी जेड निकलेगा नहीं। वन बाई जेड बराबर क्या होगा, वन बाई जेड बराबर जब चीजें पैरेलल में हो तो one by R plus one by XL plus one by X C ऐसे रहेगा, है ना, या वन बटा जेड बराबर वन बटा आर प्लस वन बटा ओमेगा एल प्लस वन बटा वन बटा ओमेगा सी। ओके, यहाँ अगर बात करूं वन बटा आर प्लस वन बटा ओमेगा एल, और यहाँ करूं तो देखिएगा यहाँ पे जे ओमेगा, यहाँ पे जे ओमेगा साथ में होता है, एक्सएल के जगह पे one by J omega C, तो ऊपर क्या गया ओमेगा जे सी। ओके, यहाँ भी रह गया जे। अगर इसको और आगे करूं तो one by R plus J common ले लीजिए, जे कॉमन ले लीजिए। अब यहाँ नीचे है कॉमन कैसे आएगा, तो जे जे को गुना हो जाएगा। अगर किसी को ये नहीं आता हो तो मैं दिखा देता हूँ, क्योंकि पहले भी मैंने शॉर्ट में खींचा तो आपको लगता हो कि सर क्या कर रहे हो, शॉर्ट में खींच रहे हो। तो चलो वन बटा जे ओमेगा सी पहले लिख देता हूँ, प्लस ये देखो वन बटा ओमेगा एल इंटू जे है तो ऊपर नीचे एक से गुना कर दूं जे से, क्या दिक्कत है, कहोगे सर कोई दिक्कत नहीं। देखिए मैथ्स है तो पहले पहले मैं करा देता हूँ, एक ही बार स्क्रीनशॉट ले लेना। वन बटा R plus J omega C, अब देखिएगा जे इंटू जे को गुना अगर करूं तो क्या होगा, ये पहले तो जे ऊपर में जो रह गया रह गया, माइनस वन होता है इंटू ओमेगा इंटू एल। चीजें क्लियर है। अब देखिए वन बटा आर प्लस जे कॉमन नहीं ले लूं क्या, आसानी से ले लूंगा, क्या होगा ओमेगा सी, इस बार हो गया ओमेगा सी माइनस वन बटा omega L, omega C minus one बटा ओमेगा एल, किसका मान वन बटा जेड। ध्यान रखिएगा वन बटा जेड, समझना है, अभी समझा रहा हूं पहले, बाद में कुछ करिएगा, अभी समझा रहा हूं बाद में कुछ करिएगा, अभी बस लिखिए, सॉरी अभी बस देखिए, अभी बस देखिए, बाद में कुछ लिखिएगा, अभी बस देखिए क्या डिफरेंस दिखने को मिल रहा है। तो यानी वन बटा जेड को क्या लिख सकता हूं, एडमिटेंस, मैं अभी लिखाऊंगा तो बराबर क्या हो गया वन बटा R plus J into omega C minus one बटा ओमेगा एल। इसको बोलते हैं वाई को एडमिटेंस, क्या बोलते हैं एडमिटेंस, एडमिटेंस क्या बोलते हैं एडमिटेंस, ध्यान रहे वाई को क्या बोलते हैं एडमिटेंस। तो बोलता है, ध्यान समझिए, अब समझिएगा दोनों से कंपैरिजन से समझिए। सीरीज RLC Circuit में रिजोनेंस कंडीशन में ओमेगा का मान वन बटा ओमेगा सी होता है, तो किसका इमेजिनरी पार्ट जीरो होता है, तो आप कहोगे जेड का इमेजिनरी पार्ट, क्या कहोगे आप सर, जेड का इमेजिनरी पार्ट क्या होता है जीरो, ये जेड का इमेजिनरी पार्ट क्या हुआ जीरो, तब ये निकला है ना। लेकिन आपसे ये पूछ देगा जब पैरेलल RLC Circuit होता है तो किसका इमेजिनरी पार्ट जीरो होता है, तो आप तब जेड नहीं बोलोगे, तब बोलोगे क्या, एडमिटेंस। एडमिटेंस का इमेजिनरी पार्ट जीरो होता है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ऑब्जेक्टिव टाइप आपसे पूछ लिया जाता है। तो आप एक चीज नोट डाउन करेंगे, नोट डाउन करके लिखेंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट है, नोट करके आप लोग लिखेंगे यहां पर। In case of series RLC circuit, note down करेंगे आप लोग, in case of series RLC circuit, in case of series RLC circuit, series RLC circuit, circuit will be at resonance, circuit will be at resonance if, if the imaginary part of impedance, Z को किसको बोलते हैं जी, impedance, imaginary part of impedance becomes zero. Hindi में समझने के लिए देखिए, कहते हैं कि सीरीज RLC circuit तभी रिजोनेंस में हो सकता है, सीरीज RLC circuit तभी रिजोनेंस में हो सकता है जब Z का इमेजिनरी पार्ट क्या हो, जीरो हो। जब Z का इमेजिनरी पार्ट क्या हो, जीरो। बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, पूछता है, ध्यान से समझिएगा। नेक्स्ट कहता है पैरेलल RLC circuit, क्या कहता है, पैरेलल RLC circuit तभी रिजोनेंस में हो सकता है, तभी रिजोनेंस में हो सकता है जब उसका imaginary part of admittance, admittance का इमेजिनरी पार्ट क्या हो, जीरो हो। एडमिटेंस का ये देखिए वन बटा जेड का इमेजिनरी पार्ट है तो जेड नहीं बोल सकते ना, वन बटा जेड एडमिटेंस का इमेजिनरी पार्ट जीरो हो। एडमिटेंस क्या होता है, वन बटा जेड। इंपिडेंस का उल्टा होता है एडमिटेंस, इंपिडेंस का उल्टा होता है क्या, एडमिटेंस। एडमिटेंस की कोई यूनिट पूछ दे तो आपको हो गया महो। एडमिटेंस की यूनिट क्या होगी, महो, क्योंकि वन बटा जेड, जेड का यूनिट अगर ओम होता है, जेड का यूनिट ओम होता है, तो एडमिटेंस का क्या हो जाएगा, महो हो जाएगा। क्लियर है चीजें? तो ये दोनों चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जब सर्किट रिजोनेंस में होता है तो इमेजिनरी पार्ट किसका होता है, एडमिटेंस का जीरो होता है, और इसको जीरो जैसे ही पुट करोगे ओमेगा सी माइनस वन बटा ओमेगा एल, फिर यहाँ पे ओमेगा का मान आ जाएगा वन बटा under root L C, one बटा अंडर रूट एल सी, क्योंकि रिजोनेंस फ्रीक्वेंसी दोनों कंडीशन में सेम होता है। ओमेगा ये है तो एंगुलर फ्रीक्वेंसी है, resonance frequency two pi F करोगे तो वन बटा two pi under root L C आ जाएगा। चीजें क्लियर है, कंपैरिजन दोनों में, दोनों में चीजें कंपैरिजन है, बहुत सारी चीजें हैं कंपैरिजन करने, कंपैरिजन करने की, पर ये तो पहला फैक्ट था। तो चलिए पहले मैं सॉरी पहले मैं आपको जूम करके स्क्रीनशॉट दिलवा देता हूं ताकि इसका स्क्रीनशॉट आप लोग अच्छे से ले लें। ध्यान रखें, यहां से मैंने शुरू किया था, दो कंपैरिजन यहाँ पे, एक कंपैरिजन ये लिया, दूसरा कंपैरिजन हमने ये ले लिया, ठीक है, एक कंपैरिजन ये लिया, दूसरा कंपैरिजन हमने ये ले लिया। क्या कि एक तो ये सीरीज सर्किट बना दिया, एडमिट यहाँ पे जेड देख लिया। नेक्स्ट ध्यान रखिएगा, next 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 दोनों में डिफरेंस देखने के लिए नेक्स्ट नेक्स्ट।
नेक्स्ट, नेक्स्ट इसमें क्या और आपको पता है, जब सीरीज रिजोनेंस होता है, जब सीरीज रिजोनेंस होता है तो Z बराबर क्या होता है, R, Z बराबर R होता है, जो कि क्या होता है, मिनिमम। Z क्या होता है, मिनिमम। यहाँ पे Z बराबर होता है तो Z क्या होता है, मिनिमम। क्यों? क्योंकि XL बराबर XC हो जाता है और दोनों कट जाता है, XL बराबर XC होता है तो ये कट जाता है। तो जब Z आपका क्या होता है, मिनिमम, Z क्या होता है, मिनिमम, तो उस सर्किट में करंट क्या होता है, मैक्सिमम। उस सर्किट में करंट क्या होता है, मैक्सिमम। आइए देखते हैं क्या कह रहा है, क्या कह रहा है, इस चीज को देखना है। आइए क्या कह रहा है, कह रहा है जब सीरीज सर्किट था, जब सीरीज सर्किट था तो ऐसे कंडीशन में एक आर है, एक एल है, एक सी है। जब इस सर्किट में वोल्टेज वी एस ही है, जब इसका रिएक्टेंस इसका रिएक्टेंस कट गया आपस में, तो सर्किट में जेड में, अब देखिए पहले तो ये भी जुड़ता, ये भी जुड़ता, टोटल जेड का मान ज्यादा हो जाता था। लेकिन जब जेड बराबर आप देखते हो सिर्फ आर ही बचा, प्लस ये सब कंपोनेंट जीरो हो गया, ये काउंटर में कट के जीरो हो गया, एक्सएल माइनस एक्सी जीरो हो गया, तो सिर्फ जेड बराबर, तो जेड का मान क्या हो गया, कम से कम, जेड का मान क्या हो गया, कम से कम। तो जेड का मान अगर मान लो पहले टोटल बीस ओम था, अगर दस ओम आपस में काउंटर हो गया बच गया, तो बचा क्या, दस से बचा, तो दस और वोल्टेज वही है, तो सर्किट में करंट क्या हो जाता है, मैक्सिमम। वोल्टेज उतना ही है, सर्किट में सिर्फ रेजिस्टेंस फील कर रहा है, तो करंट क्या हो जाएगा, मैक्सिमम। तो ध्यान रखिए, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब सर्किट सीरीज रिजोनेंस होता है, ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा, जब सर्किट सीरीज रिजोनेंस होता है, Z का मान क्या होता है, Z का मान मिनिमम और करंट का मान मैक्सिमम होता है, करंट का मान मैक्सिमम होता है। यहां चलिए, यहां चलिए, सॉरी, यहां चलिए, इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेनी चाहिए। यहां कहता है जब रिजोनेंस में होता है सर्किट, क्या होता है, रिजोनेंस में होता है पैरेलल आरएलसी सर्किट, तो Z बराबर सर्किट में क्या बचता है, R। अब ध्यान से समझिए, आप बहुत कंफ्यूज करेगा। सर्किट में Z बराबर क्या बचता है, R। सर्किट में Z बराबर R बचता है, तो अब उसी R को मैं लिखूंगा कि सर्किट में Z का मान मैक्सिमम होता है। कंफ्यूज हो जाओगे आप लोग। यहाँ पे मैं लिखूंगा Z इजकल टू मैक्सिमम होता है पैरेलल आरएलसी सर्किट में, और जबकि लिख रहा हूं R ही, बड़ा कंफ्यूज होंगे, अभी मैं सिखाऊंगा, पर बड़ा कंफ्यूज होता है कि यही आर आपने लिखा तो आपने ये लिखा सर कि Z बहुत मिनिमम होता है, और लेकिन यहाँ पे वही Z बराबर सिर्फ आर लिख दे रहे हो तो आप कह रहे हो कि Z बहुत ज्यादा हो गया। अब मैं इसकी लॉजिक बताता हूं, इसका रीजन क्या है समझिएगा, इसका लॉजिक बताता हूं, रीजन क्या होता है, रीजन क्या होता है, यहां से समझिएगा, यहां से समझिएगा। ये तीनों सर्किट पैरेलल में है, ये तीनों सर्किट पैरेलल में है, ध्यान से समझिएगा। अब मैं बताता हूं क्यों इसको आर को मैक्सिमम बोल दिया गया, यहाँ पे आर को क्यों मिनिमम बोल दिया जाता है। आई होप चीजें आप लोग अच्छे से समझ पाएंगे, समझिए। नेक्स्ट पेज लेता हूं, आप लोग चीजों फिर वहां पे हम जाएंगे, लेकिन पहले इस चीज को समझिएगा।
बड़ा आसान चीज है, बस समझने का फेर है। तीन रेजिस्टेंस है यहां पर, है ना। टोटल रेजिस्टेंस आर इक्विवेलेंट अब कहेगा कोई तो थ्री आर ज्यादा रेजिस्टेंस है, है ना। किसी ने कहा दो रेजिस्टेंस तोड़ दीजिए, किसी ने कहा दो रेजिस्टेंस को तोड़ दो, तब बताओ नया रेजिस्टेंस आर इक्विवेलेंट न्यू कितना हो जाएगा। दो तोड़ने के बाद तो कोई क्या सर्किट में रेजिस्टेंस सिर्फ आर बचा, कितना बचा, आर बचा। तो सीरीज के साथ लोचा क्या होता है ये समझना है, सीरीज के साथ लोचा क्या होता है ये समझना है। कहता है कि अगर सीरीज सर्किट में कुछ रेजिस्टेंस आपस में हट भी जाए तो ओवरऑल रेजिस्टेंस का मान घटता है। ये देखिए थ्री आर से कितना हो गया, आर हो गया। तो सर्किट में अगर थ्री आर से आर हो गया, रेजिस्टेंस घटा था, इसके क्रॉस अगर पैरेलल में वोल्टेज लगा होता तो करंट बढ़ जाता, करंट बढ़ जाता, रेजिस्टेंस घट गया। चलिए नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट सेक्शन है, इंपॉर्टेंट सेक्शन नेक्स्ट कहता है, कहता है अगर तीन पैरेलल में रेजिस्टेंस हो, पैरेलल की बात हुई थी ना, और जेड को हमने मैक्सिमम बोल दिया, तीन पैरेलल में रेजिस्टेंस आरएलसी का अपना रिएक्टेंस होगा जो कि ओम में ही होता है, एक्सएल का और एक्ससी का ओम में ही होता है, हमने लिया तीन, इसको बोल दिया आर, ये भी आर और ये भी आर। जब तीनों एक्टिव था, जब तीनों एक्टिव था तो इसका आर इक्विवेलेंट कितना आपको हो गया सर, तीनों अगर होता है तो एक, एक, एक इंडिविजुअल से भी कम हो जाता है, कितना हो जाता है आर बटा थ्री, कितना हो जाता है आर बटा थ्री। एक है आर, यानी एक है अगर दस, दूसरा भी दस, तीसरा भी दस, तो ओवरऑल रेजिस्टेंस का मान कितना दस बटा तीन, थ्री पॉइंट थ्री हो जाता है। पैरेलल में अगर तीन एक साथ एक्टिव एलिमेंट हो तो उसका ओवरऑल इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस डिक्रीज कर जाता है। क्लियर है चीजें, यह ध्यान रख समझ गया। लेकिन किसी ने बोला, लेकिन किसी ने बोला सर्किट रिजोनेंस में हो गया, इसका मतलब दोनों काउंटर कर जाता है, रिजोनेंस में हो जाता है तो दोनों आपस में काउंटर कर जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा, अगर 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 ध्यान रखिएगा, अगर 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 ये हो जाए, अगर ये हो जाए, अगर ये हो जाए कि दो आपस में काउंटर कर गया, यानी मान लो यहाँ एक्सएल होता है एक्सी होता, काउंटर कर गया, काउंटर कर गया तो दो रेजिस्टेंस अगर हट गया तो आर इक्विवेलेंट न्यू कितना हो जाएगा, आर इक्विवेलेंट न्यू कितना, आप बोलोगे अच्छा दो हट गया तो सर्किट में तो बच गया आर। अब बताइए ये बड़ा या ये बड़ा, ये बड़ा ये बड़ा, अपने आप जवाब देगा, मिल जाएगा आपको। आपको कि सर नहीं, इस कंडीशन जब सर्किट पैरेलल है तो ये, ये बेचारा बड़ा है और यही छोटा है, इसका मतलब जो नया इक्विवेलेंट है इसको आप मैक्सिमम कह सकते हो कि नहीं, बिल्कुल कह सकते हैं। जब ये ये न्यू था तो इसको छोटा बोल सकते हो कि नहीं, इसको क्या बोलोगे मिनिमम, इसको क्या बोलोगे मिनिमम। अब भी आर बराबर आर है, अब भी आर बराबर आर है उसी सर्किट में, लेकिन इसको बोल रहा हूं मिनिमम, इसको बोल रहा हूं मैक्सिमम। क्यों? क्योंकि इससे पहले इक्विवेलेंट सर्किट में कुछ और था।
इससे तो कम था, लेकिन अब बढ़ गया। चीजें यही सीरीज पैरेलल का बड़े लोचेदार होता है। अब हम उसको अब अपने पॉइंट पे ले चलते हैं। यहाँ पे समझिएगा, यहाँ पे समझिएगा, इस सर्किट को अच्छे से समझना है। यही चीज होता है इस सीरीज आरएलसी सर्किट के साथ, यही चीज होता है इस सीरीज आरएलसी और पैरेलल आरएलसी के। सीरीज में अगर ये दोनों कट गए तो सर्किट ओवरऑल रेजिस्टेंस का मान घट जाता है, लेकिन इस पैरेलल में अगर घट जाता है तो ओवरऑल रेजिस्टेंस बढ़ गया, अब करंट डिक्रीज करता है। अब ऑब्वियसली करंट क्या करेगा, जब ओवरऑल रेजिस्टेंस का मान ये दो खत्म हो गया तो सर्किट में रेजिस्टेंस का मान, रेजिस्टिव इफेक्ट बढ़ गया। अगर रेजिस्टिव इफेक्ट बढ़ गया तो करंट घटेगा। तो यहाँ पे अब इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहाँ आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे। I hope यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। यहाँ इसको स्क्रीनशॉट अच्छे से ले लेंगे ताकि इसको नोट डाउन कर लेंगे, है ना। बढ़िया से इसको नोट डाउन करने के लिए स्क्रीनशॉट आप लोग बेशक ले लीजिए इसका, है ना, या इसको लिख लीजिए, ठीक है, ठीक है। चलिए, तो क्या कंक्लूजन मिला, I hope आप समझ गए कि इसी जेड को यहाँ मिनिमम बोला जाता है, लेकिन इसी जेड को यहाँ पे मैक्सिमम बोला जाता है। इसी जेड बराबर यहाँ आर होता है, यही इसी जेड बराबर आर होता है। यहाँ पे करंट मैक्सिमम होगा, लेकिन यहाँ पे करंट मिनिमम होता है। जब रिजोनेंस में सर्किट हो जाए तो करंट मिनिमम होता है, करंट मिनिमम होता है। क्लियर है? ठीक है, चीजें क्लियर, चीजें क्लियर। चलिए चलिए चलिए, कॉन्सेप्ट से चीजों को करना है, चीजें एकदम बिल्कुल सिंपल है। अब कर्व की बात कर रहे हैं, अगर कंपैरिजन कर रहा हूं तो इसकी कर्व की भी चर्चा कर ली जाए। इसकी कर्व की अगर चर्चा कर ली जाए तो नेक्स्ट पॉइंट में इसका कर्व क्या होगा। इसका जब भी कर्व बनता है, अगर करंट का कर्व बनता है तो आपको पता है करंट क्या होता है, मैक्सिमम। कब? जब सर्किट रिजोनेंस में हो। सर्किट रिजोनेंस में हो तो करंट मैक्सिमम होता है। किसके रिस्पेक्ट में? इसकी फ्रीक्वेंसी आगे बढ़ीजिए और ये करंट के रिस्पेक्ट में। आपने इसके बारे में चर्चा किया, इसका कर्व कैसा बनेगा। जब सर्किट रिजोनेंस में होता है तो करंट बेचारा मिनिमम जाता है, लेकिन जेड बराबर आर ही होता है, जेड बराबर आर ही होता है, लेकिन करंट बेचारा आई मिनिमम होता है। करंट का कर्व कब? रिजोनेंस फ्रीक्वेंसी, एफ आर कर दो, एफ नॉट कर दो, वही चीज है रिजोनेंस। तो यहाँ पे करंट का कर्व देखिए कैसा बना और यहाँ पे करंट का कर्व कैसा बना। तो ये करंट के लिए कर्व होता है। चीजें क्लियर। अब इसी पे, इसी पे किसी ने बोला कि सर वोल्टेज का कर्व भी बता दीजिए, किसी ने बोला सॉरी वोल्टेज का नहीं इंपिडेंस का। तो आपको पता है जहां करंट मैक्सिमम वहां इंपिडेंस मिनिमम। ये लीजिए Z बराबर यहाँ पे क्या होता है आर, Z बराबर क्या होता है R. तो ये किसका कर्व हो गया, Z का। ये किसका कर्व हो गया, Z का। Z बेचारा क्या होता है, मिनिमम। Z क्या होता है बेचारा, बहुत मिनिमम से मिनिमम। ध्यान रखिए, अभी इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम आगे देखेंगे, कॉम्पिटिटिव एनालिसिस में खासकर मोस्टली होता है, उसको देखेंगे, पर आप लोगों को ध्यान रखना है ये जिस पॉइंट पे एक दूसरे को कट करता है वहाँ पे करंट घट के I M by root two हो जाता है, I M by root two. ध्यान रखिएगा जिस पॉइंट पे ये कट करता है करंट घट के I am by, वो बैंडविड्थ का अलग लोचा होता है, वो सब चीज़ डिस्कस करेंगे आगे। I M by root two हो जाता है। यहाँ भी जिस पॉइंट पे होता है करंट अपने मैक्सिमम का रूट टू भाग पे कट करता है। लेकिन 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 ध्यान रखना है, ध्यान रखना है कि जब इंपिडेंस यहाँ Z है, Z बराबर R है, तो ये बढ़ेगा, ऊपर क्या बढ़ रहा है, तो यहाँ इसी पॉइंट पे अगर Z की बात करें तो Z क्या होता है, रूट टू टाइम से बढ़ जाता है, रूट टू टाइम से बढ़ जाता है R के साथ इस पॉइंट पे। क्यों? देखिए वोल्टेज बराबर होना है, V बराबर I R होना है, V बराबर I R होना है। अगर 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 करंट कहीं घट रहा है तो रेजिस्टेंस ऑब्वियसली बढ़ेगा, तो जितना टाइम से करंट डिक्रीज करता है इंपिडेंस उतना ही टाइम से बढ़ जाता है, ताकि दोनों का गुणनफल हमेशा आर इंटू I am होगा। चीजें क्लियर है? चलिए सेम इस यहाँ भी, यहाँ का भी कोई बोले z बराबर क्या होगा, तो z के यहाँ अगर z बराबर सिर्फ r है तो ऊपर गया तो बढ़ेगा ही, और कितना से बढ़ेगा, रूट टू इंटू are से, रूट टू इंटू are से बढ़ जाएगा, रूट टू इंटू are से बढ़ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे z बराबर सिर्फ r है, तो यहाँ i रूट टू टाइम से कम हो रहा है तो ये बढ़ जा रहा है, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट अगर यहाँ इंपिडेंस की बात करूँ, इंपिडेंस कर्व की बात करूँ, इसको रहने देता हूँ, है ना, यहाँ व्हाइट ले लेता हूँ। यहाँ पे z की बात करूं तो z का ग्राफ अगर बात करूं, वहां पे y आया था, हम z की बात करेंगे, ध्यान रखें अभी। तो z की अगर बात करें तो z यहाँ पे क्या होता है, z बराबर है तो सिर्फ r, z बराबर क्या है सिर्फ r, लेकिन ये क्या वैल्यू मैक्सिमम, ये वैल्यू क्या है मैक्सिमम है। तो z देखिए रिजोनेंस फ्रीक्वेंसी पर z बराबर r मैक्सिमम है, तभी करंट बेचारा मिनिमम है। करंट क्या है, कर्व जस्ट उल्टा होता है, यहाँ करंट का कर्व ये, तो यहाँ पे करंट का कर्व ये, यहाँ पे कर्व z का कर्व ये, तो यहाँ पे z का कर्व ये। कंफ्यूज नहीं होना है। और चीज बता देता हूँ आगे, कंफ्यूज के बारे आपको कर लेता है बहुत कोई कि देखिए इसमें तो कर्व ऐसा हुआ था, तो समझिएगा। तो हमने इसमें z बराबर क्या लिया था, वन बटा वाई, वर्ब का y जस्ट उल्टा होता है, तो इसमें कर्व बहुत जगह ऐसा भी आपको दिखा देगा। कैसा, ये करंट का कर्व है, ठीक है, ये करंट का कर्व है, और बहुत कोई इंपिडेंस का भी कर्व इसी के साथ दिखा देता है, इंपिडेंस का कर्व भी इसी के साथ दिखा देता ऐसा, है ना। ये एडमिटेंस का y दिखेगा कि नहीं, जब z ऐसे दिख रहा है तो y, z का कर्व ऐसा है तो y का कर्व जस्ट क्या होता है, उल्टा होता है। तो y का भी कर्व यहाँ पे ऐसे दिखेगा, किसका, y का कर्व भी और I का कर्व भी, इसके पैरेलल कंडीशन में। देखिए चीजों को समझिएगा जो मैं बताना चाह रहा हूँ, चीजों को समझना है।
चीजों को समझना है। ऑब्वियसली जब जेड का कर्व ऐसा बना और जेड किसके वन बाय वाई के बराबर है तो उसका भी उल्टे बनेगा कि नहीं। करंट तो अब भी वैसे ही बन रहा है, करंट तो अब भी यहाँ पे देखिए, करंट तो अब भी वैसा ही बन रहा है, लेकिन वाई जेड का उल्टा होता है तो इसका भी कर्व नीचे। तो कई बार आपको फंसा लेता है, ये भी चीज़ ध्यान रखना है। तो ऐसे फंसना नहीं है, अपने को पता है फंसना नहीं है। जेड का कर्व इसके जस्ट रिवर्स में बनेगा, करंट I के रिवर्स में इसके साथ बनेगा, लेकिन यहाँ वाई का कर्व पूछ दे और आई का कर्व पूछ दे तो दोनों ऐसा ही बनेगा, वी कर्व में बनेगा। तो ये एक तरीके से ओवरऑल कंपैरिजन है कि दोनों में कंपैरिजन भी बहुत तरीके से कर सकते हैं। हालांकि करने के लिए तो बहुत चीज़ है, पर इसमें हम और ज़्यादा इसको नहीं देखेंगे। आगे क्लास को फिर कंटिन्यू करेंगे। आज के लिए इतना ही, गुड लक।